आप रोग रिकॉर्ड करें लिए ज़र दोना दिम वाइफॉन से हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आथ का सेशन और आज हम आपको बताने जा रहे हैं आपके साथ आज से करेंगे जैसे की हम आप एक सकेंड लिखिया तो इसमें देखिए नहीं है या फिर टेंथ हम लिखते हैं तो इसमें देखिए टीएच ऊपर देखिए और नहीं गया है आप वार्ड में करते हैं या पावर पाइंट में करते हैं तो यह उपर चला जाता है बट इसमें आपका उपर नहीं गया है हम क्या करेंगे ? हम डबल क्लिक करेंगे इसको सेलेक करेंगे , राइट क्लिक , और यहां सुपर स्किप्ट सुपर स्किप्ट करते हैं हमारा तिएज था , या जू भी वरड है उस देखिए उपर की तरह पचला है तरह से हो जाए है अगर इंगर करना हो तो कैसे करेंगे इसमें प्रॉल्म है कि एक ही में कर सकते हैं लेकिन उसके लिए उसमें कुछ तीग्रम यह कर जाता है तो चलिए तीग्रम आपको दाते हैं जिसे माल दीजिए कि मुझे डिग्री ही अपलाई करनी है कैसा है तो एकेद करके मैं वहां पर तो नहीं जाओं कि काफी अलगा मालेश हजार दोजार डेटा वहां तो काफी प् और इसको मैं यहां से इसको ऊपर कर देता हूं और यहां से साइट कर देता हूं और इसके ऊपर जाके हम सूपर स्किप्ट अपलाई करते हैं तो चोटा हो जाता है ठीक है उसके बाद इसको हम क्या करेंगे कि इसको सेलेक्ट करेंगे राइट क्लिक करेंगे बॉर्डर में जाएंगे और बॉर्ण में जाने के बाद हम चारत्रव का सब्सक्राइब कि भीच का बॉर्डर हम भी लेंगे लिए लिए लेंगे लिए लेंगे लिए लेंगे वह खटा दीजिए यहां से लग रहा है सब कि अलो कि अधिक तो इसी तरह का त्रिक्स के बारे भी हम आपके साथ सब्सक्राइब कि अधिया कि अधिया आपके बारे ले लुटा Candम औरे ले लाए ट्टी को में और्टी को आपके दीजिए को वहां है कर सकते हैं इस तरह की चीज़े सोची जा सकती है ऐसे आपको एच टू ओ हमने कर दिया और हम चाहते है कि तू को नीचे के तरफ ला दे इस तू को हम सलेक्ट करेंगे यहां पर आइट क्लेक फॉर्मेट जल में जाएंगे और यहां से सब्सक्रिप्ट हमासा उपर की तलब होता है हम सब्सक्रिप्ट पीज़े हैं अगला टॉपिक हम बात करते हैं अगला टॉपिक हमारा बॉरर से ही है अमाल लिजी की हमने कुछ नमबर लिखते हैं कि उससे पहले हमाला टेक्स लिखा आप टेक्स क्या लिखेंगे एक में किसी मेल से उठा लेता हूं इसी में से कुछ उठा लेता हूं है हमने टेक्स यहां उठा लिया है कि दिख तो ने रहा है कि इसके हाइपर लिख में हटा देता हूंने तो क्लिक हो जाए है यहांसे क्लिया है कि तो कैसे दिखेगे गा तो इसके लिए का में हम इंए कलिए है और फीन इस आपको यहां रिखता है यहां हो में बनाब में क्लियर होता है ना क्लियर में रिमूब है तो इस तरह से भी इसका यूज़ कर सकते हैं माले की इसमें आप कोई गलत है माले जी कि एक नमबर गलत है तो मुझे बताना है कि इस सीद गलत है आपका तो उतने एरिया को सेलेक करके राइट क्लिक की लिए फॉर्मेट सेल पर जाए और यहां पर स्टिक थू कर देजिए इस तरह से कटा हुआ आपको दिखेंगा से एड ज़िए ठ्यांट ममद और है कि अगर आपका देजिए अब लेकिन अगर माली जी खूंस लिस्त लिस्ट और आपका है उस लिस्ट आफ नमबर में मुझे देना है कि यह गलत है तो उसमें जो फीचर्स में ने बताया फीचर्स करेंगे तो फ्यू दिक्कत हो जाएगी क्योंकि फीचर्स समझ में नहीं आएगा उतना खास एफेक्ट नहीं देगा नहीं देगा ने थे रहाई हो तो मुझे पुछ ऐसा चाहिए तक कि पता से लिए कि हाँ दीसि द pound एसी इफेक्ट दे तो राइख ट्लिक करके जाओ आगा फॉर्मेट शेम में और फॉर्मसट सेल चनल faithful ऑपश्की बाॉडर हम इस बाडर को सेलेक्ट करते हैं यहाँ से कलर द और एफ फॉर होता है लास्ट एक्षन को रिपीट करता है तो फॉर्मेर्ट सेल में चले जाए आपको बॉर्डर में यहां पर हमने कलर ले लिया इसको ले लिए हैं इसको स्कूलेक किया और इसको स्कूलेक किया बैद को कि यहां पर फॉर्मर्ट एस है। इसके फॉर्मुला इतना जदा इफेक्ट नहीं करेगा उसके से पीछे रीजन रीजन एं है कि हम हम फॉर्मुला वांने की सिर्टर जा क्लिशन इसको हम और यूज नहीं किया सकते क्योंकि फॉर्मेटिंग को एक्चिली डिट्ट नहीं किया सकता है लेकिन अगर आप चाहिए तो एक काम और कर सकते हैं कि मैं कैप्स में पी को लिखा हमारे पास एक को फॉर्ण होता है एक फॉर्ण होता है एक बूल लिए यह वैंदिंग टू होता है कि बेडिंग टू होता है दबू से लिए तो क्या करेंगा कि पी को इस निसान मतलब कि इसकी विजलेटी रहेगा तो इसकी विजलेटी चेंज कर देगा और ओ कैप्स में रा लेंगे तो क्रॉस कर देगा ओ आपका यह यह आगिया कि सब्सक्राइब कि अलो यह सब्सक्राइब अब इसमें की होगे हमारा अब इसमें की होगे हमारा इसमें हम बात करते हैं कि यह तो फॉन्ट है माल लेजी तो हो सकता है कि किसी सिस्टम में यह मैंनिंटू नाम को फॉन्ट नौव होगे फॉन्ट एक्सल का पार्ट को नहीं वह विंडू का पार्ट है किसी वर्जन में हो सकता है तो उस केस में क्या करें तो उस केस में कैस में J लिखेंगे और इसके ऊपर जो है हम क्या करेंगे यह alignment है alignment में आप माइनस 45 डिगरी की एंगल पे इसको rotate करते है तो यह आपका इस तरह से होगा है और क्रॉस है और यह भी होता है और यह भी है चलिए एक इक्जाम पर आपको और देता हूं मैं एक simple सा data बनाता हूं जिसे attendance का data माले दिए attendance का data हमने बनाया और यहां भी हमने date डाल दिया date हमने डाल दिया यहां 31 31 31 मैंने माले की कुछ नाम भी डाल देता हूं आप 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 ठीक है अब प्रॉलम ही है कि इसको एक पीज पर प्रिंट निकालना मुश्किल है क्योंकि इसकी नहीं आपा रहा है हम देख रहा है कि इसकी रिए हेडिंग है वह हेडिंग के वज़ास से ही हम प्रिंट एक पेज में प्रिंट निकर पार है बाकि डेटा तो हमारा लॉमन छोटा सा है क्या सब्सक्राइब एक पेज पीज को प्रिंट करना मुश्किल हो गया है तो मैंने उस सेलेक्ट किया और गया फॉर्मेट से लिए और फॉर्मेट से लिए जाने के बाद मैंने किया इसकी अलाइमेट यहां से भी कर सकते हैं और यहां से भी अलाइमेट हो सकता है यहां से मैंने रोटेशन कर दिया रोटेट कर दिया टेक्स्ट अब और फिर मैंने पूरे सीट को से रख किया और यहां पे किसी कॉलम की ऊपर जाके कॉलम की जो डिवाइडर होता है और जाके कबल क्लिक कर दिया अब हमारा जो डेट हेडिंग है वह हम पर्वीपार है एडेवल भी है क्या है और एक पीज पे हमारा प्रिंट भी दिदेगा अब मैं इसको लैंडसेफ करूँ तो पॉर्ट्रेट रेज़ी नहीं दिया है तो इसका यूज होगा है तो फॉर्मेंटिंग इसी तरह से फॉर्मेंटिंग भी हमारा डिपूर्ट काफी ज़्यदा इफेक्टिव बनाती है और हमारे प्रॉल्म को भी सॉल्व करती है जैसे कि आभी आप हमारे कुछ एक्जाम्पल में देख रहे हैं अब बात करें पहले मैंने बहुत बड़े से वर्ड को मर्ड करके रैप किया था आप ने भी देखा कि कैसे हमने बड़े से सब्सक्राइब किया रैप की आप कर दिजीएगा तो तो टूटकी उसी कॉलन में आजाएगा लेकिन कभी क्या होता है कि मुझे क्योंकि मैं आप के लगाऊ तो क्या हो आपकी फॉंट की साइज कॉलन की साइज और आपकी स्पेस की अकार्डियू तो तोड़ता है तो मुझे आल्ट एंटर प्रेस करूंगा करसर नीचे आजाएगा तो आल्ट एंटर सॉटकर्ट होता है टाइप करते से में अगर आप करते हो तो लेकिन मैं मुझे नहीं करना है क्योंकि रैप करने से हमारा रो की साइज इंक्रीज जाती है अन्हें मुझे आटो फिट करना है क्या क्या करेंगे कि फॉर्मेट से मिने जाएंगे और यहां हमारे पास अलाइमेंट में ही एक होता है श्रीक्ट फिट कर देंगे तो हमरा टेक्स जो है मेरी कॉलम की साइज में आ जाएगा हम अगर बढ़ा करेंगे तो बढ़ा हो प्राइब तो बढ़ा और चूटा करेंगे तो बाकि आप मर्च को क्यांते हैं कि अब बढ़े से मर्च कर लेते हैं ने कि मर्च भी और होता है क्रॉस मोट्च वह सिर्फ कॉलम को मर्च करता है तो ठीक है अब इसकी जरूरत किसमें पड़ती है इसमें बहुत सारे आसे फॉल्ट हम लोग बनाते हैं इस फॉल्ट में फॉर्म बढ़ा बनाते इस फॉल्म प्रवेस की जरूरत पर जाती जैसे यह देखिए यहां दिक्टना सर्थ इस फॉल्ट में देखिए यहां इंट्रेट से डाउन्लोड है आपने इस देखिए है ठीक है चलिए उसके बाद आपना नंबर फॉर्मेट्टिव होता है तो मैं चाहँ है कि इसको हम कल करें आज नहीं कि इससे पहले जो फॉर्मेट्टिंग है उसको अच्छे दर्स आप देख लिए जो आपको आगे चलके टेक्स फॉर्मूला और वी वी माइक्रोगार्मिंग इन सबों में यूज होता है ठीक है ठीक है हुग मैं, difference आपकों कर दोकाρηी बğाब में हुग कि इससका इससे देखा बार अभी आवर्मिंग